असलाम वालेकूम दियर स्टूरिंट्स, होब यू आट फाइन, यह वे लेर्णिंग साइन्स फ्लास ट्री एन इट्स उन पेज सेवन, सो लेट्स किट स्टार्ट, तो प्यारे बच्चो आज हम लोग साइन्स, क्लास 3 की साइन्स का नाम है आर्टीत, आर्टीत मतलब हमारे दांत, तो बच्चो पहले हम देख लेते हैं कि हम इस चेप्टर में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, कि आप लोगों को पता लगेगा कि मिल्स टीत और पर्मरेंट टीत में क्या फरग होता है, कि आप लोग जो हमारे तीत हैं उनकी बेसिक बेसिक स्ट्रक्सर उनका मतलब आप लोगो पता चलेगा और आप उनकी डायग्राम भी हूद बना सकते हैं, और थर्ड, क्लासिफा हुमन टीत अकॉरण तो तो फंक्शन तो आप हुमन टीत को क्लासिफा कर सकते हैं, कि वहार उनकी टेतल के प्रफहर इंढ़ी हैं, क्यरे और भी पता सकते हैं, कि वह क्या humor के फंक्शन पर फॉर्म करते हैं और क्या रिपाजान डेतल को क्या ग्रीन एंजार्ट हूद के नुबहन से क्या आप लंग यहां तूब करते हैं, a newborn baby has no teeth जो newborn baby जब पाइदा होता है तो उसके दान्त नहीं होते it has tooth birds developing under the gums, babies have their first set of teeth by the time when they are 3 years old they are garden big teeth, baby teeth or temporary teeth, there are 20 numbers वो लोग बता रहे हैं कि जब newborn baby पाइदा होता है तो उसके कोई दान्त नहीं होते हैं तीक है, उसके जो मसूरे होते हैं उसके लिए tooth birds होते हैं जिनकी मदद से वो खाना बिलकुल जो है, पतला खाना जो है, वो खा सकता है तीक है, और जो जब मतलब जो पहला जट निकलते है दान्तों का, एक छोटे बच्चे का वो तब निकलते है, जब बच्चा तीन साल के अमर में जाता है, और उन दान्तों को हम milk teeth कहते हैं, दूद के दान कहते हैं, baby teeth कहते हैं temporary teeth कहते हैं, मيطलब àrzi दान्त और वो जब फरीज दान्त होते हैं जब बच्चा पैदा होते हैं तो स CPR नहीं होते हैं और उसके दान्त कब निकलने स्थार्ट होते हैं जब वो तीन साल का हो जाता है और उन Daantों को हम दूथ के बच्छे के दान कहते हैं या फिर तेश्ट slippe इस जद niveau ніहिए we go to the mix so our practice Чई जाग गांगे से समन न अर च्रoba cape न मेर्विंट यूद संड किढ़цев धन के बच्षन निहित जाते हैं, they can not grow again once lost, so we should take care of them, जो अगर एक दफा ये गेट जाएं, तूट जाएं, तो ये दुपारा नहीं निकल सकते हैं, तो इसलिए हमें इनका खयार रखना चाहिए, and adult has 32 permanent teeth, जो adult है, जो बड़ी उमर के लोग होते हैं, तो ओके, जो 20 से उपर होते हैं, उनके कितने दान्त होते हैं, 32 दान्त, as we grow, तो यहाँ भी क्या बात हो, लगे, parts of a tooth, कि दान्तों की कितने parts होते हैं, so, as we grow, जैसे जैसे हम बड़े हो जाते हैं, our teeth under many changes, हमारे दान्तों पे भी बहुगा ज़दा changes आते हैं, जो विजिबल पार्ट जो नज़र आ रहा है, जो यह आपको प्मतलब नज़र आ रहा है, उपर हमारा dant हमें नजर आ रहा है, जिनको हम teeth कहते हैं, okay, उनको क्या कहते हैं, crown, और मसूरों के नीचे जो जरे होते हैं, उनको क्या कहते है, root, मतलब एक पूरा dant है, उपर वले portion को कहते हैं, crown, नेचे वले portion को कहते है, root, तुद टाइप्स, दान्तों की टाइप्स, वें यू लूग इना मिरे, जो आप शीशे में देखते हो, तो हर जो दान्त की शेव होती है, वो बिल्कुल डिफरेंट लगती है, और वो एक अलगी जो, मितलब सब का अलग अलग काम होता है, हर दान्त एक काम नहीं करता, क्या जी, सबसे पहले आगे हैं, कनाइन्स, हैल्प टू टियर फूट, जो जो कनाइन्स होती है, जो हमारे चार दंदों के आगे जो दान्त होते हैं, ठीक है, रहुए फहले चार दंदों को छोड़ के जो 5 में था, जो नजर आन्स को क्या कहते हैं कनाइन्स? और वो किसले होता है? help to tear food खाने को तोड़ने के लिए यूज़ होता है ठीक है next molars help to grind food molars हमारी एंडवली दारों को कहते हैं और वो किसले यूज़ होता है खाने को पीसने के लिए next pre molars pre molars हमारे नीचे वले जो कहलो के fourth दान को हम कह सकते हैं ठीक है आगे वले तीनों को छोड़के अगले जो बीच वले जो दान्तों दें तो थोरे से नुकीले भी होते हैं उपड़ से अपड़ से लिए तो उनको क्या कहते हैं pre molars help to chew food जो दान्तों को चुबाने के लिए लिए होता है and the last one incisors तो यह किसले उस होता है help to cut and chop food यह खाने को कट करने और उसके तुकड़े करने के लिए होता है तो यह थी कुछ ताइप से मादे दान्तों की और उनके उसे उसे तो आम इनके बारे में तुरह से डिडेल में पढ़ लेते हैं incisors the teeth at the front of the mouth are called incisors or biting teeth जो हमारे सामने बेले जो दान नजर आ रहे होते हैं जो चार दान उपर नीची के नजर आ रहे होते हैं उनने के कहते incisors they have a chisel shaped crown with a single root they help in cutting and biting foot we have a total of eight incisors four in a lower jaw and four in a upper jaw नाले का है फौही के हम यह you know it in this video we need to open chest colored cuts आंतों कर एछी से अमनों पहें कीसे ठीजार में अडिक्रियूम्हा आता है except stone में बारे नाले जो एक ऊने कि समूत कवे money cat left के लिए दान्त होते हैं उनको के नाइन्स फोलते हैं because they are pointed and sharp क्योंके वो बहुत तेज दान्त होते हैं जो के हमें मदद करते हैं खाने को तोडने के लिए they have a single this tube shaped crown with a single root they are four in numbers two is the two in the upper jaw and two in the lower jaw यह क्यों होते हैं कर शेप में होते हैं इनके एक ही ज़र होते हैं next यहाँ पर आगे हैं pre-mollars behind the canines canines से आगे the bigger flatter teeth are chewing chewing teeth called pre-mollars जो अग्ले दान जो हमें नजर आते हैं जो कि हम खाने को chew करने के लिए उनको pre-mollars कहते हैं they have two cusp in cusp in their crown with two roots we have a lot of eight pre-mollars four in the upper jaw and four in the lower jaw तो हमारे के होते हैं eight pre-mollars जो होते हैं चार उपर होते हैं चार नेचे की दरफ होते हैं और इनकी 2 roots होते हैं next molars next to pre-mollars and molars to pre-mollars से अगले molars होते हैं molars हमारे last dhant होते हैं जो इनको हम धारे भी बोलते हैं they are the biggest and the toughest of all the teeth वह हमारे सबसे दान्तों में सबसे सदा बड़े और सकत दान्त होता है They are wired in pre-molars and are helping chewing and grinding When we pre-molars को क्या विड़ते हैं, खाने को पीशमे और शिरू करने किव्यु करते हैं They have a cusp in their crown with three roots and it has three root They have 12 way numbers, 6 in the upper jaw换ning and 6 in the lower jaw यह 12 तदाद में क्या होते हैं बारा होते हैं शे उपर की तरफ और शे नीचे की तरफ To keep our healthy teeth, we should eat healthy food अपने healthy dandos के लिए हमें healthy food काने की जरत है Intake of milk or products made up of milk makes our teeth strong दूद से बनीवी चीजे हैं और दूद हमारे dandos के लिए बहुत फाइदे मनद है Food which contains sugar and starch leaves a thin sticky layer on teeth, it is called plaque Bacteria thrive in it, creating a hole in the teeth leading to tautique ऐसा food जो के sugar और starch छोड़ता है वो हमारे dandos के पड़े clean layer बना देता है जिसको हम प्लाग भी भोलता है तो मोरेश के होते हैं जिनकी 3 जर्य होती है और वो हम्मारे खान और वो हमें मदद करते हैं कि हम अपने खाने को chew कर सके और grind कर सके Last May How to look after your teeth हम अपने दान्तों की कहलो कि हम अपने दान्तों की देखबाल कैसे कर सकते हैं Brush and dental floss your teeth at last at least twice a day हम अपने दान्तों को brush करना चाहिए दिन में तक डिवन दो अदफा विजिट यूर देंटिस्ट अट लिस्ट वन्स एवरी सिक्स मन्स हर्ट से महीने बाद हमें देंटिस्ट को जाके चेक करवाना चाहिए Drink milk everyday, रोज दूद पीना चाहिए Eat healthy food comprising fruits and vegetables Healthy food खाना चाहिए जिसमें fruits and vegetables शामिल हो Award too many sweets and sweetened drinks because they are not good for teeth हमें जादा मिठाई, मीथी चीजे और मीथी पीने वाली चीजों से भी अवाइड करना चाहिए क्योंके वह हमारे दान्तों के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता तो वच्छों होपस आप लोगों समझ आई है हम नेक्स टेप्टर पढ़ेंगे और इंशाला मिलेंगे अपना ख्याल रखिएगा अलाफेश Dear students, please subscribe our channel, press the bell icon, like, share and comment the videos. Thank you very much.